होली का पर्व बुराई पर अच्छाई के जीत के रूप में मनाया जाता है इस दिन लोग एक दूसरे को गले लगा कर होली की शुब कामनाय देते हैं आपको बता दे कि इस बार होली का देहन 7 मार्च और रंग से खेलने वाली 8 मार्च को है हाला कि देहन के दिन ही होली जलाई जाती है दरसल इस बार की होली में कुछ लोगों ने मुहरत के अनुसार होली का देहन 6 मार्च को ही कर लिया था लेकिन कई जगा पर होली का देहन आज होना बाकी है ऐसे में कि आपको पता है कि होली की अगनी में कुछ चीजे डाल कर आप जीवन की सभी समस्याओं से निजात पास सकते हैं तो आईए जानते हैं कि ये चीजे कौन सी हैं सबसे पहले होली का धहन की अगनी को प्रणाम करना ना भूले साथ ही इसके बाद अगनी में गेहों की बालियों को डाले फिर अगनी की प्रक्रिमा कम से कम तीन पाच या साथ बार कर ले फिर होली का की राख को घर ले जाएं साथ ही अपने धन रखने के स्थान पर होली का की राख को रख दे कुछ शास्त्रों के नुसार ऐसा करने से धन में वृधि होने की भी मान्यता होती है अब जानते हैं कि होलिका देहन का मतलब क्या होता है होलिका की अगनी को पहुत पवित्र माना गया है ऐसा कहा जाता है कि इस दिन अलग-अलग चीजों को अगनी में डाल कर व्यक्ति अपनी जीवन की समस्याओं से मुक्ति पा सकता है मतलब रोग, बिमारी और विरोधियों की समस्याओं से छिटकारा मिल सकता है साथ ही आर्थिक इस्तिती में भी सुधार आ सकता है आप भी इस पोली में इन टोटकों को अपना कर अपनी जिन्दिगी और अपनी आर्थिक स्तिती को बहतर कर सकते हैं